हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ आप सभी की तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी, अच्छे तरीके से पढ़ाई कर रहे होंगे और मस्त तरीके से रह रहे होंगे। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे अंतिम 45 दिनों के महासंग्राम में डे 47 की। इससे पहले हमने 46 क्लास कर ली हैं और अगर आप लोगों ने नहीं देखे तो देख लेना। हम इसमें बात कर रहे हैं जीएस की। आप लोगों की जो जीएस है, पटवारी, लेखपाल, फॉरेस्ट गार्ड, कन्या सहायक, ये सभी के लिए इंपॉर्टेंट रहने वाली है। तो हर कोई स्टूडेंट इस वीडियो को देखकर अपना अच्छा स्कोर कर सकता है। हम यहाँ पर बात कर रहे थे इंडियन हिस्ट्री की और इतिहास में हम लोगों ने बहुत कुछ पढ़ लिया है। मध्यकालीन और प्राचीन भारत हमने पढ़ लिया था। अब हम बात कर रहे हैं आधुनिक भारत में। आधुनिक भारत में हम लोगों ने वाइसराय पढ़े थे, कुछ गवर्नर जनरल पढ़े थे, ठीक है। तो इसी सीरीज़ को हम आगे को पढ़ाएंगे और आज हम देखेंगे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति भी देखेंगे इसी क्लास में, ठीक है। तो यहाँ से एग्जाम में आप लोगों के क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो ब्रिटिश के यहाँ पर गवर्नर जनरल हैं उनके बारे में पूछा जाता है, जैसे कि लॉर्ड डलहौजी के बारे में पूछ लिया जाता है, बेंटिंक के बारे में पूछ लिया जाता है। बहुत सारे यहाँ पर गवर्नर जनरल हुए हैं, उन्होंने कौन से कार्य किए हैं, उन सभी के बारे में आप लोगों से कहीं ना कहीं एग्जाम में पूछा जाता है। तो इस सीरीज़ को हम चला रहे हैं। अभी तक हम लोगों ने 1823 तक का देख लिया था, वहाँ पर हम लोगों ने लॉर्ड हेस्टिंग्स से देखा था, संगौली की संधि देखी थी और ठीक है। तो आज हम बात करेंगे इससे आगे की ओर और चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और आज का पहला जो वाइसरॉय है इसका नाम है लॉर्ड विलियम बेंटिक, ठीक है। ये क्या है <clears throat> ये क्या है इसको हम देखते हैं लॉर्ड विलियम बेंटिक के बारे में। आ, इसका काल आप लोग देखो, सबसे पहले 1828 से 1835 तक इसका काल माना जाता है और सात साल इसने यहाँ पर शासन किया। और इसके समय में एक एक्ट पारित हुआ था 1833 का चार्टर एक्ट। और ये एक्ट आप लोगों को पता होगा कि 20-20 साल में ये इनमें संशोधन होता जाता था और 20 साल के लिए इनको आगे को बढ़ा दिया जाता था। तो ऐसा ही कुछ हुआ था 1813 के एक्ट में। 1813 के एक्ट को आगे को बढ़ाकर 20 साल के लिए बढ़ा दिया था और इसमें भारत में शासन ईस्ट इंडिया कंपनी का 20 साल के लिए आगे को बढ़ा दिया था। तो 1833 का आता है जब, इसमें भी वही बात कही गई कि अब जो British East India company Bharat में शासन कर रही है वो आने वाले 20 साल तक और करेगी। तो इस तरीके से 20-20 साल में इसको रिन्यू करता गया ब्रिटेन के द्वारा। अब इसकी खासियत आप लोगों को जो भी 1800 ये चार्टर एक्ट हैं या फिर हम अधिका अधिनियम बोलते हैं, ब्रिटिश शासन में जो भी अधिनियम और चार्टर एक्ट हम पारित किए गए हैं, जैसे कि रेगुलेटिंग एक्ट हो गया, चार्टर एक्ट हो गया, फिर भारत शासन अधिनियम आ गए, इनके बारे में हम लोगों ने इंडियन पॉलिटी की क्लास में डिटेल में डिस्कस कर रखा है। एक वीडियो पूरी एक्ट से ही संबंधित है, ठीक है। तो आप लोग उस क्लास को ज़रूर देखना। इंडियन पॉलिटी की क्लास मेरे ख्याल से पाँचवीं या छठी क्लास होगी, इसी पैंतालीस पचास दिनों के महासंग्राम की पाँचवीं या छठी क्लास आप लोग देखना, वहाँ पर आप लोगों को डिटेल में मिल जाएगा। बट हम इतिहास को पढ़ रहे हैं तो इतिहास में ये कालक्रम भी आ रहा है, तो हम इस चीज़ को यहाँ पर भी देख ले रहे हैं हल्का सा।
तो 1833 के चार्टर एक्ट की अगर हम बात करेंगे तो इससे पहले यहाँ पर क्या हुआ करते थे, बंगाल के गवर्नर हुआ करते थे, गवर्नर जनरल फिर हुआ करते थे। पहले बंगाल के नवाब थे, बंगाल के नवाब के बाद बंगाल का गवर्नर, फिर बंगाल का गवर्नर जनरल आया। बंगाल का गवर्नर जनरल अब क्या हो गया है, इसको भारत का गवर्नर जनरल कहा जाने लगा। अब 1833 के एक्ट से जो बंगाल का गवर्नर जनरल था उसको भारत का गवर्नर जनरल कहा जाने लगा। ठीक है, इतनी बात आप लोगों को ध्यान में रखनी है। और इसके अलावा आप लोगों को ये भी ध्यान में रखना है कि इस एक्ट के तहत आप लोगों को ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि अंतिम governor general of Bengal, Bengal का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था, तो विलियम बेंटिक है, जो कि अंतिम भी होगा। और इसके समय में भारत का गवर्नर जनरल पद बनाया गया, तो इसलिए पहला होगा भारत का गवर्नर जनरल। तो भारत का पहला गवर्नर जनरल कौन है, विलियम बेंटिक है। ये बात आप लोगों को ध्यान में रखनी है। आप लोगों से पूछा जाता है पहला या फिर अंतिम, इस तरीके से। इस चार्टर एक्ट की एक खासियत यह है कि आप लोगों से पूछा जाता है ईआईसी का व्यापार पर एकाधिकार है जो पूर्णतः कब समाप्त किया गया, यानी कि अब इस पर जो चीन के साथ व्यापार और चाय के साथ व्यापार का एकाधिकार इसके पास था, इससे पहले हम लोगों ने देखा था, वो अधिकार भी इसे छीन लिया गया है। अब पूर्णतः एकाधिकार यहाँ पर से एक ईस्ट इंडिया कंपनी से छीन लिया गया है। ठीक है दोस्तों, इस तरीके से हम देखते हैं। और इसके समय में एक महत्वपूर्ण घटना घटित हुई थी और वो है राजा राम मोहन राय। राजा राम मोहन राय जिनको भारत में सुधार, समाज सुधारक के रूप में जाना जाता है, इन्होंने बहुत सारे सुधार किए थे भारत में। जैसे कि हम बात करें सती प्रथा का अंत, तो सती प्रथा के अंत में इन्होंने महत्वपूर्ण भूमिका अदा की थी। अठारह सौ उनतीस में इन्होंने सती प्रथा को समाप्त करने की बात कही थी और ये इन्होंने विलियम बेंटिक की मदद से ये बातें, मतलब ये सुधार किया था। तो आप लोगों से पूछा जा सकता है कि जो सती प्रथा को समाप्त किया है वो कब किया गया, अठारह सौ उनतीस में, किसके द्वारा, राजा राम मोहन राय के द्वारा। और अगर हम बात करेंगे गवर्नर जनरल कौन था उस समय, तो विलियम बेंटिक था। और इन्होंने एक कानून पारित किया था, उस कानून की धारा सत्रह के तहत इसको प्रथा को समाप्त कर दिया गया। ठीक है, ये बात आप लोगों को ध्यान में रखनी। अठारह सौ उनतीस का एक्ट पारित किया गया था, उस कानून में धारा सत्रह थी और उस धारा सत्रह के तहत इस सती प्रथा को समाप्त कर दिया गया। सती प्रथा को आप लोग जानते ही हैं, इसके बारे में ज़्यादा डिटेल में जाने की ज़रूरत है नहीं। गुप्तकालीन में यहाँ पर एक गुप्त शासक हुआ करता था भानु प्रताप, उसकी वाइफ को यहाँ पर सती किया जा रहा था। तो तब से राजा राम मोहन राय इस बात को देखते हैं। और जब राजा राम मोहन राय के भाई थे, उनकी भाई की वाइफ को सती किया जा रहा था, तो उस बात का इन्होंने सबसे पहली बार विरोध किया था राजा राम मोहन राय ने। और ये बात थी लगभग 1812 के आसपास मेरे ख्याल से, हाँ 1812 के आसपास ये बात थी जब इनके भाभी जी को सती किया जा रहा था, तो इन्होंने उस समय विरोध किया। लेकिन उस समय ये ज़्यादा विरोध नहीं कर पाई और धीरे-धीरे करके इन्होंने प्रचार प्रसार करना शुरू किया। और 1829 का एक समय ऐसा आया जब इसको कानून के विरुद्ध घोषित कर दिया गया धारा 17 के तहत। इसके अलावा आप लोगों को ये भी पूछा जाता है कि भारत में ठगी प्रथा का अंत किसके द्वारा किया गया? विलियम बेंटिक के द्वारा किया गया था उन 1830। ये बात भी आप लोगों को ध्यान में रखनी है। इतनी बातें हैं जो कि आप लोगों को विलियम बेंटिक से ध्यान में रखनी है। और उसके बाद आते हैं यहाँ पर Charles Metcalfe. Charles Metcalfe, Charles Metcalfe किस लिए जाने जाते हैं? आ, इनको भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता कहा जाता है। भारत, भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि अब जो भारत में आ, लोकल लैंग्वेज है, यानी कि भारत की जो स्थानीय भाषाएं हैं, उनमें भी अब अखबार निकालने की स्वतंत्रता भारतीयों को दे दी गई थी। इससे पहले क्या होता था कि जो अंग्रेजी है, अंग्रेजी भाषा में ही यहाँ पर समाचार पत्र हैं प्रकाशित होते थे, अखबार प्रकाशित होते थे। लेकिन अब धीरे-धीरे करके थोड़ा सुधार होने लगा है और जो लोकल लैंग्वेज है उनमें अखबार निकालने की भारतीयों को स्वतंत्रता दे दी गई। ये बात मैटकॉफ के द्वारा यहाँ पर कही गई है, इसलिए इसको भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता कहा जाता है। उसके बाद हम बात करेंगे Lord Auckland. Lord Auckland, Lord Auckland की अगर हम बात करेंगे तो अठारह सौ उनचालीस से बयालीस के बीच में प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध हुआ था। प्रथम आंग्ल अफगान, ठीक, ठीक है दोस्तों, ये बात आप लोगों को ध्यान में रखनी, पहला आंग्ल अफगान युद्ध। और इसने जो ग्रांड ट्रंक रोड है, शेरशाह सूरी ने बनाई थी, ग्रांड ट्रंक रोड का निर्माण करवाया था, हम लोगों ने देखा था मध्य भारत में शेरशाह सूरी जब आया था। उसके बाद इसने क्या किया, लॉर्ड ऑकलैंड ने इसका मरम्मत करवाई अठारह सौ उनचालीस ईस्वी में। ये बात भी आप लोगों से बहुत बार पूछ ली जाती है, लॉर्ड ऑकलैंड आप लोगों को ध्यान में रखना है। इसके बाद हम लोग देखेंगे लॉर्ड एलेनबरो। लॉर्ड एलेनबरो और लॉर्ड एलेनबरो के बारे में आप लोगों को एक बात ध्यान में रखनी है कि इसने दास प्रथा का अंत किया था। दास प्रथा कब? 1843 में, ठीक है, 1843 में इसने दास प्रथा का अंत किया था। उसके बाद आता है महत्वपूर्ण एक भारत का गवर्नर जनरल जिसको लॉर्ड डलहौजी के नाम से जाना जाता है, 1848 से 1856 तक। कब से कब तक? 1856 तक, ठीक है। तो यहाँ से आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं बहुत सारे, और यहाँ से एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि व्यपगत सिद्धांत, व्यपगत सिद्धांत तो इंग्लिश में डॉक्टराइन ऑफ लैप्स बोलते हैं और इसी को राज्य हड़प नीति भी कहा जाता है। ये क्या करता था, अपने राज्य में, अपने शासन में इसके जो पड़ोसी राज्य होते थे उनको हराकर या फिर किसी न किसी तरीके से हड़प लेता था और उनको अपना अधीन कर लेता था। तो इस तरह इसने अपनी राज्य हड़प नीति का प्रतिपादन किया और राज्य विस्तार इसने किया धीरे धीरे करके। और पहला राज्य था सतारा। आप लोगों से पूछा जाता है कि राज्य हड़प नीति या फिर डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स के तहत हड़पा जाने वाला पहला राज्य कौन सा है, तो वो है सतारा का। सतारा कहाँ पर है? महाराष्ट्र में। इतनी बात आप लोगों को ध्यान में रखनी है। और इसके अलावा यहाँ पर से एक बात और ध्यान में रखनी है, अठारह सौ सैंतालीस। अठारह सौ सैंतालीस में जो उत्तराखंड में एक इंजीनियरिंग कॉलेज है जिसको रुड़की इंजीनियरिंग कॉलेज कहा जाता है, आईआईटी रुड़की, आईआईटी रुड़की, और इसकी स्थापना अठारह सौ सैंतालीस में की गई थी। तब इसका नाम रुड़की नहीं था, इसका नाम तब क्या था? थॉमसन इंजीनियरिंग कॉलेज। क्या था? थॉमसन इंजीनियरिंग कॉलेज था। ये मैंने यहाँ पर नोट, नोट्स में नहीं लिखा है, तो आप लोग इस बात को लिख लेना। थॉमस इंजीनियरिंग कॉलेज की इसने स्थापना की थी अठारह सौ सैंतालीस में, और फिर बाद में इसको रुड़की इंजीनियरिंग कॉलेज का नाम दिया गया। ठीक है, ये बात आप लोगों को ध्यान में रखनी है। इसके समय में जैसा हम लोगों ने बात की अभी कि 1833 का चार्टर एक्ट आया और उसमें 20 साल के लिए आगे को शासन बढ़ा दिया गया और अठारह सौ तिरपन तक शासन कर दिया गया था। इस समय फिर से अठारह सौ तिरपन में फिर से चार्टर एक्ट आता है। इसमें महारानी एलिजाबेथ और घोषणा करती है कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन है वो और 20 साल के लिए बढ़ा दिया जाएगा। अठारह सौ तिरपन से अठारह सौ तिहत्तर तक का बढ़ा दिया जाएगा। ये बात इसमें कही गई थी अठारह सौ तिरपन के एक्ट में, लेकिन ऐसा होता नहीं है कि अठारह सौ तिरपन से तिहत्तर का समय नहीं आ पाता, क्योंकि बीच में अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हो जाता है, जिस कारण से ये चार्टर एक्ट पूरी तरह से 20 वर्ष अपने कंप्लीट नहीं कर पाया था। अभी हम देखेंगे और भी ज़्यादा डिटेल में इसको, फिलहाल आप लोग इतना ध्यान में इसको रखें यहाँ पर से। इसके समय में कुछ शिक्षा में सुधार हुए थे भारत में, जैसे कि वुड डिस्पैच यहाँ पर लागू किया गया था। वुड डिस्पैच, ठीक है, वुड डिस्पैच आप लोगों को ध्यान में रखने की कब लागू किया गया था। चार्ल्स वुड नाम के एक अधिकारी थे, उनके नाम पर भारत में नई शिक्षा नीति कह सकते हैं आप, या फिर शिक्षा संबंधी सुधार है वुड डिस्पैच, इसलिए इसको चार्ल्स वुड के नाम पर वुड डिस्पैच कहा गया, या फिर वुड्स का शिक्षा सिद्धांत आप लोग इसे हिंदी में कहेंगे, वुड का शिक्षा सिद्धांत। और इसे भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा भी कहा जाता है। मैग्ना कार्टा का मतलब होता है अधिकार पत्र, यानी कि भारतीयों के लिए ये अधिकार पत्र की तरह था, क्योंकि इसमें भारत की जो महिलाएं थी उनको शिक्षा का केंद्र बिंदु यहाँ पर बनाया गया था। तो ये एक अच्छा कदम था शिक्षा के केंद्र में, इस शिक्षा के क्षेत्र में। तो आप लोगों को ध्यान में रखना है अठारह सौ छप्पन वुड डिस्पैच, जिसको भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहा जाता है।
इसके अलावा लॉर्ड डलहौजी को एक और काम के लिए जाना जाता है, भारत में रेलवे का जनक इसको कहा जाता है। रेलवे का जनक 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन में भारत में पहली रेल चलाई गई थी बम्बई से थाने। बम्बई से थाने 34 किलोमीटर है और ये पहली रेल यहाँ पर चलाई गई थी। और इसका कारण भी यही है कि अंग्रेजी व्यापार है जो कि एक स्थान से दूसरे स्थान पर बढ़ाया जा सके, ठीक है, और भारत में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक व्यापार को पहुंचाया जा सके और ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा कमा के इंग्लैंड में भेजा जा सके। यानी कि रेल चलाना ये उनके लिए सही था, ये उन्होंने अपने फ़ायदे के लिए रेल चलाई, लेकिन धीरे धीरे करके भारतीयों ने इस रेल की सुविधा को अपनाया और इसका प्रयोग भारत के स्वतंत्रता संग्राम में देखने को मिलता है। रेल का एक स्थान से दूसरे स्थान पर कनेक्टिविटी, कम्युनिकेशन के लिए भारतीय यहाँ पर जितने भी सेनानी रहे हैं उन्होंने इसका यूज किया बहुत अच्छे तरीके से। तो ठीक है, उसके बाद अठारह सौ चौवन की अगर हम बात करेंगे तो पोस्ट ऑफिस एक्ट इसने पारित किया था और भारत में पहली बार डाक टिकट यहाँ का प्रचलन किया गया। तो भारत में पहली बार डाक टिकट का प्रचलित किया गया अठारह सौ चौवन में लॉर्ड डलहौजी के द्वारा, ये भी आप लोगों को ध्यान में रखना है। उसके अलावा इसने पीडब्ल्यूडी की स्थापना की थी, पीडब्ल्यूडी सार्वजनिक निर्माण विभाग की इसने स्थापना की थी, ये बात भी आप लोगों को ध्यान में रखनी है, ठीक है। और तार सेवा, तार सेवा भी आप लोगों से पूछी जाती है कि भारत में तार सेवा का जनक किसको कहा जाता है, किसने चलाई थी, तो ये लॉर्ड डलहौजी है। अठारह सौ तिरपन में कलकत्ता से आगरा के बीच में इसने विद्युत का प्रयोग कर कर तार सेवा यहाँ पर शुरुआत की थी। ये बात भी आप लोगों को ध्यान में रखनी, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से लॉर्ड डलहौजी आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन हर एक टॉपिक से क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं इसके लॉर्ड डलहौजी के, तो आप लोगों को याद करना है लॉर्ड डलहौजी। उसके अलावा इसने अपनी जो राजधानी है वो शिमला बनाई थी, ग्रीष्मकालीन राजधानी। तो आप लोगों से बहुत बार पूछा गया है, मोस्ट इंपॉर्टेंट आप लोग कर सकते हैं कि ग्रीष्मकालीन राजधानी शिमला परिवर्तित करने वाला कौन है गवर्नर जनरल भारत का, तो वो है लॉर्ड डलहौजी। तो इस प्रकार हम देखते हैं अठारह सौ तिरपन और फिर आता है अठारह सौ छप्पन के बीच में, अठारह सौ छप्पन में लॉर्ड डलहौजी चला जाता है और फिर यहाँ पर हम बात करेंगे अठारह सौ छप्पन से बासठ के बीच में, और इस समय आ जाता है फिर लॉर्ड कैनिंग। लॉर्ड कैनिंग। अब जैसे ही हम लोगों ने बात की थी अभी अठारह सौ तिरपन की, अठारह सौ तिरपन में चार्टर एक्ट पारित हुआ, ये बात आप लोगों को समझ में आई अभी थोड़ी देर पहले। अठारह सौ तिरपन के चार्टर एक्ट में ये बात कही गई थी कि हम जो ये शासन है उसको 20 साल के लिए और आगे को बढ़ा दिया जाएगा, यानी कि अठारह सौ तिहत्तर तक का होना चाहिए था इस तरीके से अगर अठारह सौ तिरपन की अगर बात करें। लेकिन अठारह सौ सत्तावन में यहाँ पर अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हो जाता है, जिस कारण ये अठारह सौ तिरपन का जो एक्ट था वो इनएक्ट हो जाता है, यानी कि वो समाप्त कर दिया जाता है। और इसी समय ब्रिटिश ने ये सोचा कि यार जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई उसके बाद ब्रिटिश को ये एहसास हुआ कि अभी तक जो भारत है, भारतीय लोग हैं, वो आवाज़ नहीं उठा रहे हैं ब्रिटेन के ख़िलाफ़, ब्रिटिश शासन के ख़िलाफ़ कोई भी लोग है जो कि आवाज़ नहीं उठा रहे हैं। और पहली बार है जो ब्रिटिश शासन के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई जाती है और उनके खिलाफ विद्रोह किया जाता है। तो यानी कि भारतीयों में उन्होंने पहली बार इतनी बड़ी मात्रा में एकता देखी और उनको ये समझ में आया कि यार अब हमें कोई रणनीति बदलनी पड़ेगी, हमें भारत में शासन करने के लिए रणनीति बदलनी पड़ेगी। क्यों? क्योंकि अभी तक जो शासन कर रहा है वो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी शासन कर रही है भारत में। कौन कर रही है? British East India India Bharat में क्या कर रही है? शासन कर रही है। जो भी यहाँ पर वाइसरॉय नियुक्त, ये गवर्नर जनरल नियुक्ति किए जा रहे हैं वो ईस्ट इंडिया कंपनी की तरफ से नियुक्ति किए जा रहे हैं। लेकिन अब इन्होंने एक नियम परिवर्तित इसमें करके क्या किया कि जो भारत का गवर्नर जनरल था, अभी तक जो भारत का गवर्नर जनरल था अठारह सौ अट्ठावन के एक्ट में, अधिनियम में, तो वो गवर्नर जनरल को भारत का वाइसरॉय का पद दे दिया गया और इसको थोड़े अधिकार और दे दिए गए। और जब अधिकार दे दिए गए तो इसका जो चयन किया जाता था ये ब्रिटिश संसद के द्वारा चयन किया जाता था और ये ब्रिटिश संसद के प्रति उत्तरदायी होता था, जवाबदेह होता था। ठीक है, तो ये बात आप लोगों को ध्यान में रखनी कि अब किस अधिनियम के तहत ईस्ट इंडिया कंप भारत में का शासन ईस्ट इंडिया कंपनी से ब्रिटिश क्राउन के हाथों में सौंप दिया गया, तो ये बात आप लोगों को ध्यान में रखनी अठारह सौ अट्ठावन के भारत शासन अधिनियम के तहत। इतनी बात आई समझ में, हो गया होगा क्लियर आई थिंक. यानी कि अब मैंने यहाँ पर लिखा ही है, देखो, भारत का शासन कंपनी के हाथों से सीधे ब्रिटिश सरकार के नियंत्रण में ले लिया गया और ये क्या होता था, ब्रिटिश संसद के प्रति उत्तरदायी होता था ये जो भारत में वायसराय है। इसके लिए यहाँ पर परिषदें भी बनाई गई थी, वायसराय की कार्यकारिणी परिषद, वो हम लोगों ने इंडियन पॉलिटी में पढ़ रखा है, आप लोग वहाँ पर से ज़्यादा समझेंगे क्योंकि यहाँ पर मैं ज़्यादा डिटेल में इन अधिनियमों को नहीं करा रहा हूँ। इसी समय अठारह सौ छप्पन में यहाँ पर पहले क्या हुआ था, होता था, जो भारतीय महिला है अगर आ, उनके पति का देहांत हो जाता था तो वो विधवा हो जाती थी और विधवा होने के बाद उनको अलग से विधवा गृहों में अलग से रखा जाता था और उनकी शादी नहीं की जाती थी, तो यानी कि उनका विवाह नहीं हो सकता था, ऐसा मान्यता यहाँ पर थी अठारह सौ छप्पन से पहले। लेकिन लॉर्ड कैनिंग के द्वारा और यहाँ पर एक महत्वपूर्ण समाज सुधाकर हुए भारत के, जिनका नाम है ईश्वर चंद्र विद्यासागर, इन्होंने एक आ, कानून पारित किया जिसको हम बोलते हैं विधवा पुनर्विवाह अधिनियम अठारह सौ छप्पन।
अठारह सौ छप्पन में विधवा पुनर्विवाह अधिनियम लागू किया गया और इसके तहत अब जो विधवाएं हैं उनको दोबारा शादी करने की यहाँ पर अनुमति प्रदान की गई। ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने इस बात की मिसाल दी यहाँ पर। इन्होंने अपने बेटे की, अपने बेटे की, ये बहुत बड़ी बात है कि उस समय इन्होंने इस प्रथा का अंत करके सबसे पहले खुद अपने बेटे की जो विवाह किया था वो एक विधवा महिला से किया था। तो ये बहुत बड़ी बात थी उस समय कि किसी विधवा महिला से शादी करना, और इन्होंने खुद साबित किया अपने बेटे की शादी विधवा से कराकर। तो इसलिए इनको एक भारत के अग्रदूत के रूप में जाना जाता है, भारतीय समाज सुधाकर के रूप में जाना जाता है। इनके बारे में हम चर्चाएं अगली आ, अलग क्लासों में करेंगे कभी, ठीक है। तो फिलहाल आप लोग इनको इतना जानें अभी। इसके अलावा अगर हम लॉर्ड कैनिंग की बात करें तो अभी तक हम लोगों ने देखा था जो डलहौजी था उसने डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स की नीति यहाँ पर लागू की थी और लॉर्ड कैनिंग ने इस नीति को यहाँ पर समाप्त कर दिया था। तो व्यपगत सिद्धांत को समाप्त करने वाला कौन था? तो वो लॉर्ड कैनिंग था। ये बात भी आप लोगों को ध्यान में रखनी है। लॉर्ड कैनिंग के समय में हम लोगों ने अभी देखा कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह होता है। तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को अब हम जान लेते हैं थोड़ा सा डिटेल में। यहाँ से आप लोगों के एग्जाम में प्रश्न बनता है, तो अभी भी बना था पुलिस कांस्टेबल के एग्जाम में, उस वाले प्रश्न को भी देखेंगे कि किस तरीके से पूछा गया था। तो हर एक चीज़ को हम देखेंगे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से। यहाँ से बाहर आप लोगों को क्वेश्चन देखने को नहीं मिलेगा। तो अब हम इनके बारे में बात करते हैं अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बारे में। देखो, अगर हम बात करें सबसे पहले कारण, कारण क्या रहा है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के। अगर हम कारण की बात करेंगे दोस्तों, इसके कारण के अन्य बहुत कारण हैं, कोई एक कारण नहीं है, दो चार कारण हम मानते हैं, जैसे कि राजनीतिक कारण है, एक राजनीतिक है, सैन्य कारण भी है और धार्मिक कारण भी है इसका, और धार्मिक कारण के साथ साथ सामाजिक कारण भी है, सामाजिक कारण, और फिर आता है एक तात्कालिक कारण। तो हो गए ना बहुत सारे कारण। अब इनके डिटेल में अगर हम जाएं थोड़ा थोड़ा देख लेते हैं। राजनीतिक कारण देखो, जैसे कि अभी हम लोगों ने बात की थी, लॉर्ड डलहौजी ने व्यपगत नीति का सिद्धांत अपनाया था और इससे जो अन्य राज्य हैं उनको हड़पा जाने लगा। तो जब किसी शासक का किसी आ, किसी शासक का अगर राज्य हड़पा जाएगा तो उसके खिलाफ उनमें विद्रोह रोष पैदा होगा जो वहाँ पर के शासक है। तो इसलिए वहाँ के जो राजा हैं, जो छोटे छोटे राज्यों के राजा हैं, उन ये ब्रिटिशों के खिलाफ उनमें क्या होने लगी, यहाँ पर विद्रोह की भावना पैदा हुई और असंतोष इनमें पैदा होने लगा। उसके अलावा सैन्य कारण की अगर हम बात करेंगे तो सेना में भा, भारतीयों को यहाँ पर नियुक्ति दी जाती थी, लेकिन इनको कोई बड़ा रैंक नहीं दिया जाता था, इनको छोटे पदों पर रखा जाता था और बड़े रैंक पर सिर्फ ब्रिटिश जो अधिकारी होते थे उन्हीं को रखा जाता था। और इनकी जो इनकम है, सैलरी है, वो बहुत कम हुआ करती थी। भारत के जो सैनिक हैं, एक तो छोटे पद पर रखना और दूसरा इनकी इनकम कम होना और ये इनसे काम ज़्यादा करवाना। तो इस बात से जो भारत की सेना है वो भी क्या हो चुकी है, इनके खिलाफ हो चुकी है और इनमें भी असंतोष पैदा हो चुका है। अगर हम धार्मिक कारण की बात करेंगे तो हम लोगों ने अभी थोड़े इससे पहले वाली क्लास में देखा था कि ईसाई मिशनरियों का भारत में आम आगमन हो चुका है। ईसाई मिशनरीज 1813 में पढ़ा था मेरे ख्याल से। तो ईसाई मिशनरीज भारत में आने लगी हैं ईसाई धर्म का प्रचार प्रसार करने। जो अन्य धर्म है उनको ईसाइयत धर्म अपनाने के लिए ज़बरदस्ती किया जा रहा था। तो इससे जो हिंदू धर्म है या फिर मुसलमान धर्म है उनमें क्या हुआ, रोष पैदा हुआ, असंतोष पैदा हुआ कि यार हम हमारे लोगों को ये क्या कर रहे हैं, धर्मांतरण कर रहे हैं। तो इस प्रकार से धार्मिक कारण भी माना जाता है ब्रिटिश के खिलाफ। और अगर हम सामाजिक कारण की बात करेंगे तो सामाजिक कारण में देखो, दास प्रथा का इन्होंने अंत कर दिया है, पुनर्विवाह यहाँ पर लागू कर दिया है, विधवाओं का पुनर्विवाह लागू कर दिया है। और इससे पहले हम लोगों ने सती प्रथा का अंत भी देखा था। तो ये अच्छे काम हैं जो कि ब्रिटिश ने किए थे भारत के समाज को सुधारने के जो काम हैं। वैसे भारत के समाज सुधार कर इनमें ज़्यादातर प्रभावी रहे हैं, जैसे रा, राजा राम मोहन राय या ईश्वर चंद्र विद्यासागर। लेकिन इनका साथ कहीं ना कहीं ये वॉइसराय या फिर गवर्नर जनरल ने भी दिया, इनके मदद से भी कहीं ना कहीं हमको देखने को मिलता है इनकी समाप्ति। तो भारतीयों में ये था कि ये पहले से एक प्रथा चली आ रही थी, जैसे कि हम सती प्रथा की बात करें तो भारतीयों के लिए अच्छी बात थी। भारतीय ये सोचते थे कि ये तो एक अच्छी रीति है, अच्छी प्रथा है, अगर हम विधवा का विवाह नहीं कर रहे तो ये एक अच्छी बात है। तो भारतीयों को ये लगा कि ये तो हमारे खिलाफ है, हमारे जो नियम कानून हैं, हमारी प्रथाएं हैं, उनको इन्हों ब्रिटिशों ने क्या कर दिया है, भंग कर दिया है। तो इसलिए सामाजिक कारण भी पैदा होने लगे हैं। इसलिए जो भारत के लोग हैं उनमें एक असंतोष पैदा हो चुका है ब्रिटिश के खिलाफ कि यार ये लोग क्या कर रहे हैं, हमारे समाज के खिलाफ ये लोग काम कर रहे हैं। लेकिन अगर देखा जाए तो वो काम अच्छे थे। अगर हम बात करें सामाजिक सुधार कर सुधार की बात, वो अच्छे कार्य थे। लेकिन भारतीयों की उस समय जो मानसिकता थी वो सिर्फ क्या थी, विधवाओं का विवाह नहीं करना है, सती प्रथा करना है, दास प्रथा वाली बातें हैं। तो इसलिए यहाँ पर सामाजिक असंतोष पैदा हुआ। और अगर हम तात्कालिक कारण की बात करेंगे, तात्कालिक कारण, तो तात्कालिक कारण हर किसी को पता है कि चर्बी युक्त कारतूस यहाँ पर लाए गए थे ब्रिटिश सेना में, और भारतीयों ने इसका विरोध किया। किसका? चर्बी युक्त कारतूसों का। और चर्बी युक्त कारतूसों में किसका यूज कर रहा किया जा रहा था? गाय का। गाय का गाय का जब यूज किया जा रहा था तो हिंदू जो है वो गाय का यूज चर्बी युक्त जो कारतूस है उसको दांत से छिलने के लिए छिला जाता था। जो कारतूस होता था पहले उसको कारतूस को दांत से छिला जाता था, फिर उसको राइफल में फिट किया जाता था। लेकिन इन इसका विरोध किया कि हम गाय से जो निर्मित कारतूस है उसका प्रयोग हम नहीं करेंगे। तो हिंदू और मुसलमान दोनों ने इसका विरोध किया। ठीक है दोस्तों, इस प्रकार हम ये देखते हैं कि इसका जो तात्कालिक कारण है वो क्या है। बंगाल की इकाई में Royal Enfield P fifty three rifle है एक, यहाँ पर एक नई राइफल दी गई भारतीय सेना को, और इस राइफल का नाम आप लोगों से बहुत बार पूछ लिया जाता है अगर लेवल थोड़ा अच्छा बनेगा। और राइफल का नाम है Royal Enfield P fifty three rifle. Royal Enfield P fifty three rifle है, इसमें चर्बी युक्त कारतूसों का प्रयोग किया जा रहा था। और मंगल पांडे आप लोगों को पता होगा कि इन्होंने इसका प्रयोग करने से मना कर दिया था। और ये बात है 9 फरवरी उन अठारह सौ सत्तावन की। 9 फरवरी अठारह सौ सत्तावन की ये बात है जिसमें मंगल पांडे ने मना कर दिया था, इसका प्रयोग करने से मना कर दिया था। उसके बाद फरवरी के बाद फरवरी के बाद अगर हम बात करेंगे आ, मार्च की बात आते हैं। मार्च 29 मार्च अठारह सौ सत्तावन को क्या हुआ, जो ये मंगल पांडे है इसने मंगल पांडे ने अंग्रेज के अधिकारी थे, एक का एक का नाम है मेजर ह्यूगसन और दूसरे का नाम है लेफ्टिनेंट बाग। दोनों को इसी राइफल से, जिस राइफल का यहाँ पर यूज़ करने के लिए कहा जा रहा था इनसे, तो मंगल पांडे ने यूज़ तो किया लेकिन उसका यूज अंग्रेजी अधिकारियों को मौत के घाट उतार कर किया। और इस बात से यहाँ पर अंग्रेज क्या हो गए, भड़क गए। और जब अंग्रेज़ भड़क गए तो अंग्रेज़ों ने यहाँ पर इनको सज़ा दी, और सज़ा किस चीज़ की दी, फांसी की सज़ा। 8 अप्रैल को, 29 मार्च के बाद 8 अप्रैल को इन्हों फांसी की सज़ा दी गई। वैसे फांसी की सज़ा 6 तारीख को देनी दी जानी थी, लेकिन आ, ठीक है, तो हाँ सॉरी आठ आठ अप्रैल को ही ध्यान में रखना है कि 8 अप्रैल को मंगल पांडे को यहाँ पर फांसी की सज़ा दी गई, ये बात आप लोग को ध्यान में रखनी है। मंगल पांडे से भी क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, मंगल पांडे है कौन, तो ये बलिया यूपी के रहने वाले हैं और इनका संबंध बैरकपुर की एक रेजिमेंट है जिसका नाम है चौंतीसवीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री। आप लोगों से पूछा जाता है तो इनकी सेना का नाम आपको याद करना है, किस रेजिमेंट पर थी ये, चौंतीसवीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री, चौंतीसवीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री रेजिमेंट में बैरकपुर में ये सिपाही थे, पैदल सेना, पैदल सेना में ये सिपाही थे। तो इनको क्या कर दिया गया, यहाँ पर फांसी की सज़ा दी गई 8 अप्रैल को। जैसे ही फांसी की सज़ा इनको सुनाई गई और फिर फांसी दे दी गई तो भारतीय सेना है जो कि आक्रोश इनमें पैदा हो चुका था। भारतीय सेना में जैसे ही आक्रोश पैदा हो चुका है तो भारतीय सेना अब इनका मुकाबला करने के लिए हर एक केंद्र पर इन्होंने अपने गुट बनाने शुरू कर दिए। और इसका परिणाम ये हुआ कि 10 मई, 8 अप्रैल के बाद 10 मई अठारह सौ सत्तावन को इसकी शुरुआत कर दी गई मेरठ छावनी से।
मेरठ छावनी से विद्रोह की शुरुआत कर दी गई और ये बात आप लोगों को ध्यान में रखनी है। तो इस प्रकार यहाँ पर अठारह सौ सत्तावन की क्रांति होती है और इसके कारण हम लोगों ने देखे और अठारह सौ उनसठ तक 59 तो दो साल तक ये क्रांति चलती है और इस प्रकार हम लोग इसके बारे में देखते हैं। अभी थोड़ा और देखेंगे, फिलहाल हम लोग और यहाँ पर ये देखें कि इस समय जो अंग्रेज़ थे, इंग्लैंड इंग्लैंड में प्रधानमंत्री कौन थे? तो पाम स्टेन थे, पाम स्टेन, पाम स्टेन थे जो कि लिबरल थे, ये बात आपको ध्यान में रखनी इंग्लैंड पर। और रानी में एलिजाबेथ है वहाँ की। अब आप लोगों से एक क्वेश्चन पूछा गया था पुलिस कांस्टेबल के एग्जाम में, किस विदेशी सेना ने अंग्रेज़ों का साथ दिया था यहाँ पर? तो आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को दबाने के लिए सिखों ने साथ दिया था और सिख भारत के ही हैं, और गोरखा ने साथ दिया था जो कि नेपाल के हैं। तो ये बात आप लोगों को समझ में आ गई कि आंसर क्या था आपका, नेपाल आंसर था। तो दोस्तों इस प्रकार से घुमा के क्वेश्चन है जो कि पुलिस कांस्टेबल के एग्जाम में पूछा गया था। तो ये एक लेवल अच्छा लेवल था, मतलब कोई इजी लेवल नहीं था इस क्वेश्चन का। तो जीएस है जो कि आप लोगों से अच्छे ही लेवल की पूछता है ukpsc, तो इसलिए आप लोग तत्पर रहें, रेडी रहें, अच्छे तरीके से इसको करने की कोशिश करें। उसके अलावा यहाँ पर पठानों ने भी साथ दिया था, ये बात भी ध्यान में आपको रखनी है अंग्रेज़ों की मदद करने के लिए। अब कुछ इतिहासकार हैं, उनके अलग-अलग मत हैं अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को लेकर, जैसे कि विनायक दामोदर सावरकर हैं, उन वो क्या कहते हैं कि भारत का पहला स्वतंत्रता संग्राम है ये। क्या है ये? भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम है। ये कौन कहता है? वी डी सावरकर कहते हैं। और उन्होंने बुक लिखी, एक किताब लिखी जिसका नाम भी क्या था? भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम था। ठीक है, ये बात आप लोगों को ध्यान में रखनी है वी डी सावरकर से, जिन जिन्होंने यहाँ पर ये बातें की थी। उसके बाद अगर हम बात करें, यह राष्ट्रीय विद्रोह था, यह किसने कहा था? यह डिजराइली ने कहा था। डिजराइली, डिजराइली ब्रिटिश है, इसने क्या कहा था कि यह एक राष्ट्रीय विद्रोह था। दो व्यक्ति थे जिनका नाम है सर लॉरेंस और सीले। सर लॉरेंस और सीले, इन्होंने क्या कहा कि यह पूर्णतः सिपाही विद्रोह था। पूर्णतः सिपाही विद्रोह था, ये बात आप लोगों को ध्यान में रखनी है, किसने कहा था। ये मत आप लोगों से पूछे जाते हैं और वी डी सावरकर का मत तो बहुत बार आप लोगों से पूछा गया है। अगर आप लोगों से अशोक मेहता का मत भी पूछ लिया जाता है, अशोक मेहता, तो अशोक मेहता ने क्या कहा कि ये एक प्रकार का सुनियोजित स्वतंत्रता संग्राम था। कैसा था? एक सुनियोजित स्वतंत्रता संग्राम था। और अशोक मेहता की पुस्तक आप लोगों से पूछी जाती है the great rebellion. The great rebellion इसकी पुस्तक का नाम है, ये बात आप लोगों को ध्यान में रखनी है। उसके बाद एक पुस्तक और आती है यहाँ पर, अठारह सौ सत्तावन पुस्तक है, नाम का पुस्तक का नाम ही अठारह सौ सत्तावन है। और ये किसने लिखी थी? एस एन सेन ने लिखी थी। और ये एस एन सेन कौन है? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के सरकारी इतिहासकार माने जाते हैं, सरकार की तरफ से इतिहासकार हैं, ये बात आप लोगों को ध्यान में रखनी है, एस एन सेन। तो ऐसे इस टाइप के प्रश्न आप लोगों से पूछे जा सकते हैं। और यहाँ से भी आप लोगों के क्वेश्चन पूछ, पूछा जाता है, जैसे कि कौन-कौन से प्रमुख केंद्र रहे हैं, वहाँ पर कौन भारत के नायक थे और उनको दबाने का काम किस ब्रिटिशर्स ने किया। तो सबसे पहले अगर हम बात करें दिल्ली की, तो दिल्ली में अगर हम बात करेंगे बहादुर शाह जफर है एक, बहादुर शाह जफर, और दूसरा है बख्त खां। कौन है? बख्त खां। ये भी आप लोग लिख लेना अपने नोट्स में कि बहादुर शाह जफर और बख्त खां हैं जो कि दिल्ली में भारत के नायक हैं और अठारह सौ सत्तावन का जो क्रांति है उसके नायक हैं ये। कहाँ पर? दिल्ली में। क्योंकि ये कोई एक जगह तो हुई नहीं थी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, अलग-अलग जगह में हुई थी। जैसे कि कानपुर की बात करेंगे, लखनऊ की बात करेंगे, झांसी में, इलाहाबाद, तो हर एक जगह पर सिपाहियों ने अलग-अलग प्रकार से आंदोलन किया था। अगर हम बात करें विद्रोह को दबाने वाला कौन था यहाँ पर दिल्ली में, तो बहादुर शाह जफर के विद्रोह को दबाने वाला था निकलसन और हडलसन। निकलसन और हडलसन आप लोगों ने याद करना है। निकलसन इस युद्ध में मारा गया था, निकलसन इसमें मारा गया था और हडलसन फिर आगे को आता है। अगर हम बात करें कानपुर की, तो कानपुर के नाना साहब हैं और तात्या टोपे हैं। कानपुर के नाना साहब और तात्या टोपे। तो नाना साहब का उपनाम आप लोगों से पूछा जाता है धुंधु पंत इनको कहा जाता है, और तात्या टोपे को रामचंद्र पांडुरंग के नाम से जाना जाता है। इन्होंने कानपुर पर अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की कमान संभाली थी और कैंपबेल है जिन्होंने, जिसने इस विद्रोह को यहाँ पर दबा दिया था, यानी कि ब्रिटिश के तरफ से कैंपबेल था। ये बात आप लोगों को ध्यान में रखनी है। उसके बाद अगर हम बात करें बेज-, बेगम हजरत महल, तो लखनऊ से है ये। लखनऊ पर इन्होंने कमाल संभाली थी बेगम हजरत महल ने। और कैंपबेल और हेनरी लॉरेंस है जो कि इस ब्रिटिश की तरफ से लड़ते हैं, और हेनरी लॉरेंस है जो कि यहाँ पर मारा गया। उसके बाद हम बात करेंगे झांसी की, तो झांसी की रानी लक्ष्मीबाई, झांसी की, झांसी की रानी लक्ष्मीबाई और ह्यूरोज, ह्यूरोज ने इस आंदोलन को यहाँ पर दबाया था। ये बात आप लोगों को ध्यान में रखनी है। उसके अलावा यहाँ पर रानी लक्ष्मीबाई से कुछ और क्वेश्चन आप लोगों से पूछे जा सकते हैं और यहाँ पर से आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चन बनेंगे रानी लक्ष्मीबाई से। आ, अगर हम इनके बात करें, इनका वास्तविक नाम क्या था? नाम आप लोग इनका वास्तविक नाम लिखेंगे मणिकर्णिका, मणिकर्णिका, मणि कर्णिका, मणिकर्णिका या फिर मनु, मणिकर्णिका या फिर मनु इनका वास्तविक नाम था, ये बात आप लोग को ध्यान में रखनी है। उसके बाद आप लोगों को क्या ध्यान में रखनी है कि इनकी मृत्यु कहाँ पर हुई। मृत्यु मृत्यु इनकी हुई थी ग्वालियर में, ग्वालियर में इनकी मृत्यु हुई थी और कोटा सराय वहाँ पर है नाम, ग्वालियर में इनकी मृत्यु हुई थी मात्र तेईस वर्ष की आयु में। तेईस वर्ष की आयु में इन्होंने ब्रिटिशों से लोहा लिया था, ये बात आप लोगों को ध्यान में रखनी है। और जो ह्यूरोज है, ह्यूरोज जो कि इसके विरुद्ध लड़ा था, उसने क्या कहा था, इसकी वीरता से प्रभावित होकर लक्ष्मीबाई की, कि क्रांतिकारियों में एक अकेली मर्द मैंने ऐसी देखी जो कि क्रांतिकारियों में एक अकेली मर्द थी। तो इतनी बड़ी बात है जो कि लक्ष्मीबाई के लिए इसने ह्यूरोज ने बोली थी। और यहाँ से इतने ही क्वेश्चन है जो कि आप लोगों से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से पूछ लिया जाता है, ठीक है दोस्तों। और एक आध प्रश्न और पूछा जाता है, मैंने यहाँ पर नहीं लिखा है लेकिन आप लोग उसको नोट डाउन कर लेंगे। और वो क्या है, वो है बिहार। बिहार भी एक केंद्र रहा है और बिहार में कौन है, कुंवर सिंह। बिहार में कौन है, कुंवर सिंह। कुंवर सिंह बिहार में 80 साल की उम्र में, यानी कि सबसे उम्र दराज अगर हम बात करेंगे भारत की तरफ से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में भा, भाग लेने वाले, तो वो थे कुंवर सिंह। कुंवर सिंह 80 साल की उम्र में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में भाग लेते हैं और जब ये लड़ाई लड़ रहे होते हैं तो इनके हाथ में गोली लग जाती है और गोली लगने के बाद इन्होंने क्या किया, अपना जो एक हाथ था, अपना हाथ जो है इन्होंने तलवार से काटकर गंगा में बहा दिया था और फिर से एक हाथ, एक हाथ से इन्होंने फिर से अंग्रेज़ों के साथ लोहा लड़ा था। तो ये इतनी वीर हैं, इनके बारे में हमको जानना चाहिए और कुंवर सिंह आप लोगों को ध्यान में रखना है, याद करना है। जगदीशपुर बिहार से इनका संबंध है, जगदीशपुर, ठीक है, जगदीशपुर बिहार से इनका संबंध है कुंवर सिंह का। तो इतनी बात है जो कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से आप लोगों से पूछी जा सकती है, ठीक है दोस्तों। और इस तरीके से हमारा यहाँ पर तक का आज का सेशन समाप्त हो जाता है। अगली क्लास में हम और लेके आएंगे आप लोगों के लिए वाइसराय की सीरीज़ को आगे को बढ़ाएंगे और फिर देखेंगे भारत में कांग्रेस का स्थापना अठारह सौ पिचासी और फिर अधिवेशन देखेंगे, आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं और धीरे-धीरे करके भारत के हम आधुनिक भारत में प्रवेश करेंगे 1900 के बाद में और फिर गांधी युग की बात करेंगे और फिर हम देखेंगे उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत आज़ाद की बात। तो इस प्रकार से दो तीन क्लास और आएंगी आप लोगों के लिए और इस प्रकार हम लोग अपने इतिहास के इस कारवां को समाप्त करेंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही गाइज, अगली वीडियो में मिलते हैं, तब तक बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कर लेना। Thank you.